नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 7 अगस्त 2024 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी बुधदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज बुधवार है, श्रावण मास शुक्ल पक्ष की आज तृतीया तिथि है, जो दिन में दस बजकर के पांच मिनट तक है और इसके पश्चात चतुर्थी है। पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र रात्रि आठ बजकर के तीस मिनट तक और इसके पश्चात उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है। परिघ योग तैतिल करण है। बात होगी panchang की। चंद्रमा आज सिंह राशि में रहेंगे और राहुकाल दोपहर बारह बजे से दोपहर एक बजकर के तीस मिनट तक का होगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य राहुकाल में प्रारंभ नहीं करना चाहिए। कुंडली के किन भावों में हैं आपके पापग्रह, हर भाव से ग्यारह घर आगे गिनिए और देखिए कौन सा भाव है। बस यूं समझ लीजिए कि जितना इस्तेमाल करेंगे उतना बढ़ता जाएगा वो भाव। दिव्य महाप्रयोग आज का बड़ा ही दिव्य ज्ञानवर्धक है। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, साथ ही साथ 12 अगस्त दिन सोमवार के मुहूर्त की भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। गुरु और मंगल युति बनाकर वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं सूर्य कर्क में। शुक्र, बुध और चंद्रमा ये तीन ग्रह युति बनाकर सिंह राशि में संचरण कर रहे हैं। केतु कन्या में है, शनिदेव कुंभ राशि में वक्र अवस्था में और राहु मीन राशि में संचरण कर रहे हैं। यह है ग्रह स्थिति।
प्रिय दर्शकों, गोचर कुंडली में चंद्रमा का जो आज संचरण है वो शुक्र के नक्षत्र में है। तो शुक्र के नक्षत्र में संचरण करे चंद्रमा आपको किस तरह से प्रभावित करने वाले हैं, ये बाकी की ग्रह स्थितियां आपको किस तरह से प्रभावित करने वाली हैं, कौन सी राशियां हैं जिनके लिए आज का ये दिन बेहद खास सिद्ध होने वाला है और कौन सी राशियां हैं जिन्हें आज बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है, कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर लेने चाहिए और कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए। मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए किस ग्रह के विशेष प्रभाव में रहने वाले हैं आप, कौन सा वो स्नान है, कौन सा वो दान, कौन सा वो उपाय है जिसे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं, इन सभी विषयों पर चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपकी जन्मराशि के आधार पर है। यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपनी जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की। 12 अगस्त दिन सोमवार, धान्य रोपण, गौ क्रय विक्रय का मुहूर्त, ये दोनों कार्य शाम चार बजकर के ग्यारह मिनट से शाम पांच बजकर के दो मिनट के बीच धनु लग्न में संपन्न किया जा सकता है। इसके अलावा उस दिन शेष कोई और मुहूर्त नहीं है। दिव्य महाप्रयोग की ओर लेकर के आपको चलूं उससे पूर्व बता दूं, यदि आपकी दिलचस्पी ज्योतिष में है, ज्योतिष सीखना चाहते हैं, ज्योतिष को भली भांति सीखकर चाहे आप अपने खुद का, अपने परिवार के सदस्यों का, अपने मित्रों का, या आप इसे अपने आजीविका का कारण बनाना चाहते हैं, तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। यहाँ निःशुल्क आपको ज्योतिष सीखने में मैं मदद करूंगा और उसके लिए सहयोगी है ये प्लेलिस्ट ओनली एस्ट्रोलॉजी। प्रिय दर्शकों, इस प्लेलिस्ट के नए पुराने सभी वीडियोस एक एक करके आप देख लीजिए और विश्वास मानिए ये आपको ज्योतिषी अवश्य बना देगा। बाकी मेरे चैनल पर निरंतर हर दिन ज्योतिष से संबंधित सूत्र, ज्योतिषीय कार्यक्रम आप देखते हैं, उसके माध्यम से भी आप ज्योतिष सीख सकते हैं। चलिए चलते हैं दिव्य महाप्रयोग की ओर। खोलिए अपनी जन्म कुंडली को और मिलाइए आज के सूत्र को। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में तीसरा और ग्यारहवां, इसी को लाभ संबंध कहा गया है। इसके बारे में मैंने पूर्व में भी कई चर्चाएं आपके सम्मुख रखी हैं। अब आज सुनिए, जिस किसी भाव में पाप ग्रह हो, बहुत ध्यान से सुनिएगा, उससे ग्यारहवें भाव को विशेष लाभ पहुंचता है। यानी लग्न में यदि पाप ग्रह है तो ये लाभ को, लाभ भाव को विशेष लाभ पहुंचाएगा, यानी आपका लाभ भाव जागृत हो जाएगा। तीसरे में यदि पापग्रह होगा तो आपका लग्न बली हो जाएगा।
समझे? उदाहरण से अपनी कुंडली को मिलाइए और मिला करके देखिए। आप खोलिए अपनी कुंडली को और किसी भी भाव को उठा लीजिए। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैंने उदाहरण एक दिया, आप किसी भी भाव को उठा लीजिए। जैसे लाभ भाव की ही मैंने चर्चा की, चलिए लाभ भाव में पापग्रह हो तो प्रिय दर्शकों लाभ भाव किस ग्रह से तीसरे ग्यारहवें का संबंध, किस घर से तीसरे ग्यारहवें का संबंध बना रहा है? तो लाभ भाव भाग्य भाव से तीसरे ग्यारहवें का संबंध बना रहा है। अर्थात जन्म कुंडली के लाभ भाव में यदि पापग्रह हैं तो ये लाभ पहुंचाएगा किसको? भाग्य भाव को। अच्छा, तो सवाल उठता है कि क्या ये पापग्रह ही करेंगे या शुभ शुभ ग्रह भी करेंगे? लाभ के अगर संदर्भ में देखा जाए तो पापग्रह जितना विशेष प्रभावशाली होंगे इस मामले में उतना शुभ ग्रह नहीं। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है, जैसे एक उदाहरण से समझिए, हम बात कर लेते हैं लाभ भाव की, यानी जन्म कुंडली के ग्यारहवें भाव की। अब हम लाभ भाव को बलि करना हो तो किसको मैंने बताया था? लग्न को बताया था। अब आप इस सिद्धांत को कई मर्तबा मुझसे सुन चुके हैं, जानते हैं कि लग्न में पापग्रह का होना, लग्न पर पापग्रह की दृष्टि से कहीं ज्यादा बेहतर है शुभ ग्रह का होना, शुभ ग्रह की दृष्टि का होना। ये आपने सुना है। अभी अभी मैंने जो सिद्धांत बताया वो मैंने क्या कहा कि लग्न में पापग्रह हो तो वो लाभ को फल देगा। अब जरा समझने का विषय है कि जब उचित ये है कि शुभ ग्रह हो तो ज्यादा अच्छा तो शुभ ग्रह माना जाएगा, पापग्रह क्यों कह रहे हैं? देखिए यहां बात क्या चली है, लाभ पहुंचाने की। यहां यह बात नहीं चली है कि आप कितने बड़े सैद्धांतिक सिद्धांत पर चलने वाले, सबका भला करने वाले, धर्म कर्म को करने वाले, अपने कर्तव्य कर्तव्य को जानने वाले, माता पिता सबके लिए सबका हित सोचने वाले, ये सिद्धांत इस सूत्र का नहीं है। इस सूत्र का जो मूल सिद्धांत है वो है लाभ, वो है लाभ। अब लाभ के मामले में पापग्रह क्या कराता है, ये न केन प्रकारेण, यानी मार्ग सही या गलत नहीं देखता। जबकि इसी लग्न में यदि शुभ ग्रह हो तो वो लाभ भाव को लाभ पहुंचाएगा, लेकिन वो लाभ तब जाता कहेगा कि नहीं मैं तो उस तरह से लाभ नहीं देख रहा। शुभ ग्रह को लग्न में बहुत श्रेष्ठ माना गया है। क्यों? देखिए हमेशा याद रखिए कि अगर हम केवल अपने लिए जी रहे हैं, अपने परिवार के लिए जी रहे हैं, तो चाहे वो सनातन धर्म हो, चाहे वो ज्योतिष हो, वो कभी इसे श्रेष्ठ नहीं कहेगा और न श्रेष्ठ मानेगा। वो हमेशा श्रेष्ठ इसको मानेगा कि आपने औरों को कितना दिया, औरों के लिए कितना किया। वो कहता है परोपकाराय पुण्याय, उसकी नजर में दूसरा कोई पुण्य है ही नहीं सिवाय परोपकार के। तो इस अवस्था में जबकि पापाय परपीडनम, लग्नगत पापग्रह ये नहीं देखेगा कि सामने वाले का अहित करके अपना हित कर रहा हूं, इससे कोई मतलब नहीं है, वो अपना हित देखेगा। पर फिर भी मेरा जो सिद्धांत जो मैं आज आपको समझा रहा हूं वो पापग्रह से ही संबंधित है। इसीलिए तीसरे भाव में पापग्रह को अत्यंत श्रेष्ठ कहा गया है। ये लाभ पहुंचाता है किसको? लग्न को।
ये लग्न को लाभ पहुंचाता है। तीसरे भाव में जब भी कोई पापग्रह होता है इससे लग्न को बल जाता है, लग्न को विशेष लाभ मिलता है। अब लाभ शब्द का अर्थ मैं जब भी कहता हूं तो मैं हमेशा एक कहा करता हूं कि कई बार लोगों को यह समझ में आ जाता है लाभ का अर्थ रुपया पैसा नहीं, लाभ का अर्थ रुपया पैसा नहीं होता, वो तो धन होता है। धन है, धन की बात होती है जब रुपया पैसे की बात होती है। लाभ किसी भी फील्ड में हो सकता है। बात अगर जन्म कुंडली के ग्यारहवें भाव की करें तो हम मूल रूप से रुपए पैसे की आगमन की बात उससे केवल करते हैं, जबकि ये सिद्धांत के दृष्टिकोण से देखें तो ये सही नहीं है। लाभ तो किसी भी फील्ड में हो सकता है, जीवन का लाभ, आयु का लाभ, रोग से मुक्ति के बाद स्वास्थ्य का लाभ, लाभ तो हर क्षेत्र में है। दाम्पत्य सुख का लाभ, पैतृक संपत्ति का लाभ, संतान सुख का लाभ, भाग्य का लाभ, तो लाभ किसी भी मामले में। तो यहां चर्चा केवल लाभ की नहीं है, यहां चर्चा है। अब जैसे जन्म कुंडली का चौथा भाव, गौर से समझिएगा, जन्म कुंडली का जो चौथा भाव है अगर देखेंगे तो धन भाव इससे कैसा बनता है, तो धन भाव से इस भाव का संबंध तीसरे ग्यारहवें का बनता है, बनता है ना। तो जब यहां पर पापग्रह होंगे, यहां पर पापग्रह होने से कोई तरह की परेशानी आएंगी, माता के स्वास्थ्य में कष्ट होगा, जातक के जीवन काल में व्यर्थ शत्रु बनेंगे, मित्र ही धोखा देंगे, होगा। लेकिन क्या लगता है आपको, जो लोग इतनी बुलंदियों पर पहुंचते हैं वो बिना किसी त्याग के पहुंच जाते हैं, क्या उनको धोखा जीवन में नहीं मिलता? याद रखिएगा कि कई बार बुलंदी के मार्ग में अपने पीछे छूट जाते हैं और बिना अपनों के छूटे बहुत ऐसा नहीं है। यही अपने फिर जब इंसान एक बार बुलंदी पर पहुंच जाए तो फिर जुड़ जाते हैं, लेकिन कई बार बुलंदी की मार्ग में साथ के लोग छूट जाते हैं, ऐसा होता है। तो जब नौ चतुर्थ भाव में पापग्रह होगा, मैंने कई बार बताया अपने कार्यक्रमों में, आपने सुना होगा कि जन्म कुंडली का दो भाव जहां पापग्रह तो बिल्कुल अलाउड नहीं है, कौन कौन, तो चौथा और सातवां, यहां पापग्रह होने ही नहीं चाहिए। शुभ ग्रह से भी डर होता है, पापग्रह का तो कहना ही नहीं। लेकिन अगर जन्म कुंडली के चतुर्थ भाव में पापग्रह हो, एक पापग्रह तो शनिदेव की ही चर्चा आपने कई बार मेरे मुंह से सुनी है कि चतुर्थस्थ शनि हो तो ठीक है कि जातक के कार्य विलंबित होते हैं, लेकिन बहुवचन में घर गाड़ी दे देते हैं। अभी अलग बात है कि पापग्रह का अपना स्वभाव है कि वो घर में आपको चैन से बैठने नहीं देता। लेकिन एक बात यह भी तो है कि चैन से बैठने नहीं देता का इसका मतलब ये थोड़ी है कि आपको रोड पर आपसे मजदूरी कराता है और मजदूरी करा करके घर गाड़ी बहुवचन में थोड़ी हो जाएगा। हम्म? मजदूरी करके कोई घर गाड़ी बहुवचन में थोड़ी कर लेगा। वो घर से जो बाहर रखता है तो आपको धन कमाने के लिए कहीं ना कहीं आपको बाहर भागते रहना पड़ता है, यानी आपके धनागमन में वृद्धि में वो सहयोगी होता है। अब ठीक है कि आपको उस घर का जो आपने घर बना कर रख दिया उसका सुख मिलते दिखाई नहीं पड़ता, इतनी सी बात है। तो जन्म कुंडली के आप किसी भी भाव को ले लीजिए, जिस भाव से तीसरे ग्यारहवें का संबंध जुड़ेगा, और जब पापग्रह विशेष रूप से, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि शुभ ग्रह इस मामले में लाभप्रद नहीं है, शुभ ग्रह भी लाभप्रद है। अब जैसे देखिए, जन्म कुंडली का ग्यारहवां भाव, यह भाग्य का लाभ संबंध बना रहा है, भाग्य भाव से लाभ संबंध बना रहा है। अब अगर जन्म कुंडली के लाभ भाव में देखें तो पापग्रह शुभ ग्रह सबको अच्छा कहा गया है। पापग्रह विशेष अच्छा कहा गया है, धनागमन के बहुत सारे रास्ते बनाता है। और मैंने बताया था कि ये काम त्रिकोण का पंचम है, आपने सुना है, ये सारे वीडियोज मेरे बहुत पूर्व में बताया हुआ हूं। अब अगर शुभ ग्रह लाभ भाव में बैठेंगे तो वो जातक को ये न के न प्रकार धनागमन के लिए बाध्य नहीं करेंगे और उससे लाभ भाव को लाभ होगा, भाग्य भाव को लाभ होगा। तो भाग्य भाव को लाभ होने का अर्थ अर्थात जातक सन्मार्ग पर चलेगा। हमारे जीवन में धर्म ये भी तो है कि आप सन्मार्ग पर चलते हुए ही धन अर्जित करें, ये भी तो है, क्योंकि आप किसी को नुकसान पहुंचा करके धन अर्जित करते हैं, किसी के सामने की थाली छीन करके धन अर्जित करते हैं, तो ये तो जाहिर सी बात है सबसे बड़ा पाप हो गया। तो यदि शुभ ग्रह लाभ भाव में बैठा होगा तो भाग्य भाव को भी लाभ पहुंचाएगा सन्मार्ग से चल करके, तो जाहिर सी बात है तब मात्रा थोड़ी कम होगी। लेकिन पाप ग्रह होगा तो जातक ऐसा नहीं है कि पुण्यात्मा नहीं होगा। एक बात आप मुझे बताइए कि बड़े बड़े मंदिर बनाने वाले, बड़े बड़े धर्मशाला बनाने वाले क्या अपना पेट भर भोजन करके ही कर पाएंगे? क्या उनके घर वाली स्थिति ऐसी होगी कि मैं भी भूखा ना रहूं और साधु न भूखा जाए, वो चाह करके बड़े बड़े धर्मशाला और मंदिर बनवा सकते हैं? नहीं बनवा सकते। कौन बनवाएगा? जिसके पास उसकी चाहत और उसके पेट से ज्यादा हो, यही बना सकता है ना। तो वो जरूरी तो नहीं है कि सन्मार्ग पर ही चल करके लाया हो। आज का सिद्धांत बड़ा अद्भुत है, किसी भी कुंडली पर लागू करके और किसी भी भाव पर लागू करके देख लीजिएगा। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर, बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज पंचम में है और ये चंद्रमा आज शुक्र के नक्षत्र में है पूरे दिन। आज दो तीन का उपाय आपको बताता हूं, वो कर लीजिएगा। पहला तो ये आपको करना है कि आज प्रातःकाल चार तेज पत्ता ये आपके घर के किचन में आपको मिल जाएगा, अपने सर से क्लॉकवाइज घुमा करके घर के बाहर दक्षिण या पश्चिम दिशा की ओर रखाइएगा, ये आपको पहले तो फायदा देगा। अपने भोजन में से थोड़ा सा अंश कुत्ते को दीजिएगा, इससे बड़ा फायदा क्या मिलेगा कि आपके जितने पूर्व के रुके हुए कार्य थे वो निपटने लगेंगे या एक एक करके उसमें गति आ जाएगी, इसका आपको फायदा मिल जाएगा। बाकी जहां धन लाभ के योग बनेंगे वहीं करियर में प्रगति का भी मार्ग मिल जाएगा। कार्यस्थल पर तो दिन ठीक ही है, आपके लिए कोई दिक्कत नहीं है। मित्र आपके लिए मददगार होंगे। संतान पक्ष से विशेष आज आपको मदद मिलने वाली है, यानी उम्मीद से बेहतर संतान पक्ष से मदद मिलेगी। अचल संपत्ति से संबंधित कार्यों को करने के लिए आज का दिन अनुकूल बना हुआ है। व्यापारियों के लिए दिन अच्छा है, यात्रा कर सकते हैं। विवाद से दूर रहने की कोशिश करिए। कर्ज लेन देन के मामले में आज का दिन बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा। विद्यार्थियों को तनाव से मुक्ति मिलेगी। कॉन्फिडेंस में आपकी वृद्धि होगी। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी कहीं कोई विशेष परेशानी नहीं है। जिन लोगों को पेट से संबंधित तकलीफ है, पेट में जलन, पित्तजन्य तकलीफ या समस्या है, उन्हें थोड़ी परेशानी हो सकती है। लकी अंक आपके लिए आज दो, लकी कलर आपके लिए आज बादामी है। और निवेश इत्यादि करते हैं, कर सकते हैं।
वृषभ के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज चतुर्थ में है, शुक्र के नक्षत्र में है पूरे दिन ये चंद्रमा। अब देखा जाए तो चंद्रमा शनि की दृष्टि से दृष्ट भी है। आप सबसे पहले तो स्नान से पूर्व पश्चिम दिशा की ओर कम से कम आज 27 पग चलिएगा, पश्चिम की ओर, अपने घर से निकल करके पश्चिम की ओर 27 पग। अगर मान लिया जाए कि आप ऐसी स्थिति नहीं उत्पन्न कर सकते, पश्चिम दिशा की ओर जाने का जगह न हो, थोड़ा दूर निकल करके तब भी पश्चिम की ओर चल के तब घर लौटिएगा, इससे आपको फायदा मिलेगा। कठिनाइयों से लड़ने का आपके अंदर आत्मविश्वास भी जागेगा, इच्छा शक्ति आपकी जागृत होगी, भाग्य का साथ मिलेगा। सबसे बड़ी बात है, यात्रा आपके लिए लाभप्रद है। विदेश से जुड़ करके धन कमाने के योग बन रहे हैं, तो वहीं कार्य क्षेत्र में कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा, कोई बेहद शुभ सूचना आपको मिलने वाली है। व्यापारियों के लिए भी दिन धन प्रदायक है। मित्र की मदद से भी आज आपके काम बनने वाले हैं और आज बहुत नेगेटिव नहीं सोचना है, जितना काम हो सके प्रेम से करिए और आपके हर काम से आपको फायदा मिलेगा। दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय। विद्यार्थियों को मानसिक तनाव से राहत और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य भी आपका ठीक है। लकी अंक आपके लिए आज दो, लकी कलर आपके लिए आज सिंदूरी है। निवेश करिए। बात मिथुन की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज तीसरे का संबंध बना रहे हैं और देखा जाए तो ये चंद्रमा कैसी स्थिति में है तो शुक्र के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। बहुत बढ़िया है दिन। आदित्याय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात्। इस मंत्र का इक्कीस बार जप कर लीजिएगा, भाग्य साथ देने लगेगा। धन की स्थिति में भी सुधार होगा, बड़े मौके आपको मिलेंगे। जीवन के को लेकर के कोई चिंता नहीं करनी, जीवन को सामान्य धारा में बहने देना है। व्यर्थ के प्रेशर टेंशन से आपको बचना है। आज यूं समझ लीजिए कि जहां हाथ लगाएंगे वहीं चांदी ही चांदी, सोना ही सोना कह लीजिए और अच्छा रहेगा। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। लेन देन से संबंधित सारे कार्य कर सकते हैं, हालांकि बुधवार है तो देने से बचना चाहिए। दूसरों के काम में दखलंदाजी तो बिल्कुल मत करिए। प्रेमियों के लिए दिन बेहद खास है। प्रेम संबंध को दाम्पत्य संबंध में तब्दील करना चाहते हैं तो इससे बढ़िया दिन और इससे बढ़िया मौका आपको नहीं मिलेगा। और विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया निकल दिखा रहा है। आज का दिन आपको संतुष्टि प्रदान करेगा, अगर असंतुष्ट हैं तो। और स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो कोई विशेष परेशानी नहीं है। लकी अंक नौ, लकी कलर आपके लिए आज ग्रे है। निवेश आप भी करिए। बात कर्क की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज दूसरे में है। ये चंद्रमा आज बुध के, शुक्र के नक्षत्र में संचरण कर रहे हैं। आप पर बुध का विशेष प्रभाव है। गणेश जी के मंदिर में जाइए, उनका दर्शन करिए, मीठे पान का बीड़ा गणेश जी को अर्पित करिए, आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। बाकी जल्दबाजी में कोई निर्णय मत करिएगा। जल्दबाजी में किए गए निर्णय से आपको नुकसान हो सकता है, धनहानि की स्थिति भी बन सकती है। बाकी कार्यस्थल पर देखें तो काम बढ़िया आज आपका चलने वाला है। जहां भी रहेंगे लोग आपके लिए सहयोगी होंगे। व्यापारियों की भी बात करूं तो आज का दिन बढ़िया है। कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो जरूर करिए।
लापरवाही मत करिए, लापरवाही से नुकसान हो जाएगा। बाकी किस्मत आपका साथ दे रहा है और किस्मत का जब साथ आपको मिल रहा है तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। जीवन साथी का विशेष ख्याल रखिएगा। जीवन साथी के स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी दिखाई पड़ रही है। यदि आपका जीवन साथी वर्किंग है तो उनको कार्यक्षेत्र में परेशानी होगी। और विद्यार्थियों की यदि हम बात करें तो आज का दिन आपके लिए बेहद खास है। कोई इंटरव्यू इत्यादि है तो बहुत बढ़िया है दिन। लकी अंक आपके लिए आज दो और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। निवेश करिए। बात सिंह की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि पर है आपके। शनि की दृष्टि से दृष्टि चंद्रमा शुक्र के प्रभाव में है। आज थोड़ा सचेत और सजग रहना होगा आपको। आज स्नान से पूर्व चार तेज पत्ता लेकर के अपने सर के ऊपर से क्लॉकवाइज घुमा के घर के बाहर दक्षिण पश्चिम दिशा में डालाइएगा। और सबसे जरूरी बात, सबसे हंसी खुशी मिलते रहिए, सबसे मिलजुल करके रहिए, तभी दिन अच्छा होगा। धन संबंधी कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। कारोबार में कहीं कोई परेशानी थी तो वो दूर होगी। कोई बड़ा फैसला करने की सोच रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं, दिन अच्छा है। बाकी कार्यस्थल पर भी आपके लिए दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। आपकी कोशिश पूरी तरह से सफल होते दिखाई पड़ रही है और कोई महत्वपूर्ण फैसला करना चाहते हैं कर सकते हैं। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। व्यापार आपके लिए लाभप्रद रहने वाला है। कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। वाहन चलाते समय बस सावधानी बरतिएगा, थोड़ी भी लापरवाही नहीं होनी चाहिए, नहीं बड़ा नुकसान हो सकता है। जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलने वाला है। विवाह का प्रस्ताव भेजने के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो आपकी मेहनत सफल होते दिखाई पड़ रही है। मन पढ़ाई में लगेगा। कोई प्रतियोगी परीक्षा आपने दे रखी थी, वहां सफलता आपको मिलने वाली है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो जिन लोगों को रक्तजन्य विकार की स्थिति उत्पन्न पहले से रही है वो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है। निवेश आप ना करें। और बात कन्या की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से बारहवें में है। शुक्र के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। आज आदित्याय सूर्य गायत्री है। आदित्याय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात्। इस मंत्र का कम से कम इक्कीस बार आप जप करिएगा। और क्रोध पर तो जितना हो सके नियंत्रण रखिएगा। दिन खराब नहीं है, अगर आप इसे खराब न कर दें तो। सबसे मिलजुल करके रहिए, जरूरत पड़ने पर समझौता करके चलिए, जरूरत पड़ने पर झुक जाइए, आपके बिगड़े काम भी इससे बन जाएंगे। यानी जितना आज लचीला आपका स्वभाव होगा और जितने लचीले आप रहेंगे उतनी सफलता आपको मिलेगी। मेहनत से जी मत चुराइएगा, सफलता मिलेगी। कार्यक्षेत्र में विवाद से बचने की कोशिश करनी है। कोई नया कार्य शुरू करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा। व्यावसायिक दृष्टिकोण से आज का दिन सफलता प्रदान कराने वाला है। व्यर्थ के व्यय से बचना है। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। तो ही जीवन साथी से मान सम्मान प्यार मिलेगा। जो मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थी हैं उन्हें भी आसानी से सफलता प्राप्त होने वाली है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य के मामले में भी कहीं कोई परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही है। मानसिक अशांति या तनाव से जूझ रहे थे तो आपको राहत मिल जाएगी। लकी अंक आपके लिए आज एक और लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज है। निवेश जानकार की राय से करें आप।
बात तुला की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज लाभ में संचरण कर रहे हैं। वैसे तो शनि की दृष्टि से दृष्ट, परंतु आज प्रातःकाल स्नान से पूर्व पश्चिम दिशा की ओर कम से कम 27 पग चलिएगा, इससे फायदा होगा। विचारों में बार बार जो परिवर्तन की स्थिति उत्पन्न हो रही है उस पर भी नियंत्रण होगा, मन भी स्थिर होगा और बाकी कार्यस्थल पर तो दिन अच्छा है आपका, बढ़िया है, काम बनेगा आपका। विपरीत से आज कुछ विशेष आकर्षण आपके मन में उत्पन्न होने वाला है, तो जरा विपरीत से सजग और सचेत रहिएगा। स्वतंत्र व्यापार करते हैं तो आज का दिन अच्छा है। साझेदारी में व्यापार करते हैं तो यहाँ भी आपको फायदा मिलने वाला है। यूं समझ लीजिए कि जो भी होगा आपके मन का होगा, आपके काम का ही होगा। अच्छा है दिन। नेगेटिव यही है आज कि जल्दबाजी में कोई बड़ा फैसला ले लेते हैं तो नुकसान हो जाएगा, बाकी ऐसे कोई खराबी नहीं है। जीवन साथी का साथ मिलेगा, जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने की तैयारी कर रहे हैं, करिए। मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए आज के दिन को बहुत अच्छा कहा जाएगा, बहुत श्रेष्ठ है दिन। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देख लेते हैं तो स्वास्थ्य में भी कोई परेशानी नहीं, स्वास्थ्य भी आपका ठीक ठाक दिख रहा है। लकी अंक चार, लकी कलर आपके लिए जामुनी है और निवेश आप करिए। वृश्चिक के जातकों की बात कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज दसम में है। देखा जाए तो शुक्र के नक्षत्र में चंद्रमा है। सबसे पहले गणेश जी के मंदिर में जाइए, गणेश जी को मीठे पान का बीड़ा अर्पित करिए, इससे फायदा मिलेगा। खर्च पर अपने अंकुश लगा करके रखिए, नियंत्रण रखिए। पारिवारिक जीवन हो, पेशेवर जीवन हो, हर जगह संतुलन बना करके रखिए। जिससे भी मिलिए सबके साथ अच्छा व्यवहार करिए। यूं समझ लीजिए कि आप जैसा करेंगे सामने से उधर से वही प्रतिक्रिया स्वरूप मिलेगी, यानी आप अच्छा व्यवहार सबसे करिए तो सामने वाले भी आपसे अच्छा व्यवहार करेंगे। कार्यक्षेत्र में कोई बड़ी उपलब्धि आपको प्राप्त होने वाली है। अधिकारियों का विशेष ध्यान आप पर जाएगा, विशेषकर सरकारी नौकरी करने वालों के लिए दिन अच्छा है। शासन प्रशासन से जुड़ा आपका फील्ड है तो दिन और अच्छा है। परिवार का पूरा समर्थन मिलेगा। कारोबारी कारोबार में आज व्यस्त रहेंगे। स्वतंत्र व्यापारियों के लिए दिन बहुत अच्छा है, पर बिना सोचे समझे बोलना, हर बात में टीका टिप्पणी करना आपको मुसीबत में डाल देगा। प्यार का इजहार आज भूल के भी मत करिएगा, क्योंकि यहाँ सफलता का मुंह देखना पड़ेगा। विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत अच्छा है, विशेष करके कोई प्रतियोगी परीक्षा है, कोई इंटरव्यू इत्यादि है तो जबरदस्त रहने वाला है दिन। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में पीठ के दर्द से आज आप परेशान हो सकते हैं। लकी अंक एक, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश आप करें। धनु के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज नवम में है। शुक्र के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। प्रातःकाल स्नान से पूर्व चार तेज पत्ता घर के किचन में आपको मिलेगा। ये सर के ऊपर से क्लॉकवाइज घुमा करके घर के बाहर दक्षिण पश्चिम दिशा की ओर डाल दीजिए और बहुत धैर्य और संयम के साथ काम करना होगा। पिता के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता होगी। पिता को जोड़ों के दर्द से परेशानी होने वाली है। जो भी कार्य करिए पूरी पारदर्शिता के साथ करिए।
अगर कोई बड़ा फैसला लेना है तो जो भी आपके भरोसेमंद लोग हैं उनसे राय मशवरा करके ही कोई बड़ा फैसला करिए। बाकी कार्य क्षेत्र में कामकाज आज थोड़ा ज्यादा रहने वाला है, मेहनत से आपको जी नहीं चुराना। एक और बात आपको जिसका ध्यान रखना है कि पिता के साथ किसी तरह से अनबन न हो, इतना जरूर ध्यान रखिएगा। आज जो बिगड़ेगा वो पिता के साथ बिगड़ेगा, बिगड़ेगा पिता के साथ अगर बिगड़ गया तो दिन खराब माना जाएगा। बाकी कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो उसका भी फैसला अच्छे से जांच पड़ताल के बाद ही आपको करना है, तभी सफलता आपको मिलेगी। खर्च से, व्यर्थ के व्यय से बचिए, जीवन साथी का साथ मिलेगा, प्रेम संबंध में मजबूती आएगी। विद्यार्थियों की बात करूं तो आज का दिन बहुत बढ़िया है, श्रेष्ठ है आईटी फील्ड के विद्यार्थियों के लिए भी। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो जिन लोगों को कंधे इत्यादि से संबंधित दर्द की शिकायत रही है वो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। जिन लोगों को पेट से संबंधित तकलीफ है वो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। लकी अंक आठ, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। बात मकर की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज अष्टम में है। अब देखा जाए तो चंद्रमा शुक्र के नक्षत्र में प्रातःकाल स्नान से पूर्व पश्चिम दिशा की ओर 27 पग कम से कम आपको चलना है, इससे आपको फायदा मिलेगा। आर्थिक दृष्टिकोण से भी दिन अनुकूल होगा। किसी भाई के साथ या पैतृक संपत्ति को लेकर के अपने कुटुंबी जनों के साथ अनबन चल रही थी तो वो अनबन दूर होगी। कार्यस्थल पर भी यदि किसी के साथ अनबन चल रही थी तो वो दूर होगी। कोई अतिरिक्त जिम्मेदारी मिलेगी, उसके लिए आप तैयार रहिए। यूं समझ लीजिए कि आज का दिन आपके सम्मुख जो भी चुनौतियां पेश करेगा उन चुनौतियों को आगे बढ़कर के आपको स्वीकार करना है, अवसर समझ करके, और यही अवसर आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगा। व्यापारियों की यदि हम बात कर लेते हैं तो व्यापारिक दृष्टिकोण से दिन सफलता प्रदायी है। व्यापारिक प्रतिद्वंदिता में पड़ने की आवश्यकता नहीं है और जोश में आकर के कोई कार्य नहीं करना है। लव लाइफ के दृष्टिकोण से दिन को ठीक कहूंगा। दाम्पत्य जीवन में कोई गलतफहमी थी तो वो दूर हो जाएगी, दाम्पत्य जीवन सुखमय होगा। प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से दिन अनुकूल और विद्यार्थियों के लिए भी सकारात्मक है दिन, विशेष करके रिसर्च फील्ड के विद्यार्थियों के लिए। वो सभी विद्यार्थी जो शिक्षा के क्षेत्र में किसी भी तरह से अपनी पढ़ाई को लेकर के चिंतित थे तो आपको आपकी चिंता से मुक्ति मिलने वाली है। तो कुल मिलाकर के दिन तो अच्छा ही है। लकी अंक आपके लिए आज पांच है और लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है। निवेश आप करें, जानकार की राय से करेंगे, ज्यादा अच्छा होगा। कुंभ के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से सप्तम में, शुक्र के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। सूर्य गायत्री आदित्याय विद्महे दिवाकराय धीमहि तन्नो सूर्य प्रचोदयात। इस मंत्र का कम से कम इक्कीस बार जप करिएगा। विशेष करके इस जपने, इस मंत्र को जपने से सामाजिक तौर पर, आर्थिक तौर पर भी आपको विशेष सफलता मिलेगी। और सबसे ज्यादा जरूरी उपाय है वो ये है कि जीवन साथी का अपमान मत करिएगा। अपना व्यवहार उनके प्रति सकारात्मक और सहयोगात्मक रखिएगा। नौकरी के लिए प्रयत्नशील हैं तो सफलता मिलेगी, पार्ट टाइम जॉब के लिए प्रयत्नशील हैं तो सफलता मिलेगी, इससे संबंधित प्रस्ताव मिलेगा। बाकी कार्यस्थल पर आपका दिन बढ़िया जाने वाला है, आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी। व्यापारियों की बात करूं तो बढ़िया रहने वाला है दिन। व्यापार में कुछ नया करना चाहते हैं, कुछ अलग करना चाहते हैं, कुछ नया शुरू करने की सोच रहे हैं, कर सकते हैं। किसी समस्या से जूझ रहे थे तो उससे बाहर निकलने का मौका मिलेगा। पार्टनरशिप में यदि कोई कार्य शुरू करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं, पर झूठ बोलने से आपको बचना होगा।
झूठ बोलना आपको मुसीबत में डाल देगा। बाकी जीवन साथी के साथ अच्छा समय बीते इसका आपको ख्याल रख लेना है। जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी ख्याल रख लेना है। और पार्टनर के साथ अगर आपका व्यापार है और पार्टनर से किसी बात को लेकर के धन संबंधी कोई अनबन है तो आज स्थिति को देखते हुए, वस्तु वस्तु स्थिति को देखते हुए ही कोई कदम उठाइएगा, बोलिएगा या कुछ करिएगा। कफ संबंधी रोग और आंखों से संबंधित परेशानी की संभावना दिखाई पड़ रही है। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज हरा है। निवेश करिए। मीन के जातकों की बात करें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके षष्ठ में, अभी चंद्रमा शुक्र के नक्षत्र में, और आप देखा जाए तो दिन को ठीक ही लेकर के चल रहे हैं। बुध का विशेष प्रभाव है आपके ऊपर। गणेश जी के मंदिर में जाइए, गणेश जी को पान का बीड़ा अर्पित करिए, मीठा पान, और आप उसे चाहें तो खुद भी खा सकते हैं। वाणी में सुधार होगा। पारिवारिक जीवन में कोई समस्या चली आ रही थी उसका समाधान होगा। पूर्व के किए कार्य से लाभ मिलेगा, भाग्य का साथ मिलने लगेगा। कार्यस्थल पर भी यदि कोई अधिकारी आपसे अनबन रख रहा है, गुस्सा रख रहा है, अब उसके सामने पान खा करके जाएंगे तो बात बिगड़ जाएगी, परंतु पान खाए रखें तो उसका भी प्रभाव मिलेगा और आपकी वाणी से आपका अधिकारी भी प्रभावित होगा, भाग्य का साथ मिलने लगेगा। कोर्ट कचहरी से संबंधित यदि कोई मसला था तो यहाँ पर भी आपको जीत होने वाली है। किसी को धन उधार मत दीजिएगा। प्रेमियों के लिए थोड़ा प्रतिकूल दिख रहा है दिन, प्यार का इजहार मत करिए क्योंकि यहाँ सफलता का मुंह देखना पड़ेगा। और विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत थोड़ी ज्यादा करनी है आपको, लेकिन सफलता मिलेगी। लकी अंक आपके लिए आज तीन है और लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है। निवेश आप कर सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।